Good evening traders, hello everyone, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra trading में। आज हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात करने वाले हैं वो Federal Bank ka share है। देखिए बासठ रुपये पचपन पैसे पे चल रहा है, तो इस पे हम लोग जानेंगे कि आपको किस वैल्यू पे बाई करना है और जो पहले से बाई करके रखे हैं उनको क्या करना चाहिए। हम लोग पूरी इस पे विस्तार से चर्चा करेंगे। तो जो वीडियो में नए हैं चैनल SUBSCRIBE कर लें, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो देखिए Federal Bank का जो अभी शेयर का प्राइस चल रहा है बासठ रुपये अस्सी पैसे पे, नवंबर सत्ताईस को जो क्लोज हुआ है उसका प्राइस है ये फाइव परसेंट के लगभग इसके मूवमेंट पे क्लोज हुआ है। जनवरी इक्कीस को अपकमिंग अर्निंग के रिजल्ट आएंगे। ईपीएस जो है इसका प्लस में है, देखिए seven point five five. Market capital जो है एक सौ सत्तारह बिलियन के करीब है। डिविडेंड यील्ड ये कंपनी प्रोवाइड नहीं करती है। पीई मतलब प्रॉफिट अर्निंग रेशियो जो है इसका सेवन पॉइंट नाइन फाइव है। आइए इसकी फाइनेंशियल कंडीशन को विस्तार से समझ लेते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको मार्केट कैपिटलाइजेशन बताया one hundred seventeen point nine three six billion के करीब है। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज जो है इनके पास वो बारह हज़ार चार सौ के करीब है। नंबर ऑफ शेयर होल्डर पिछली लास्ट वीडियो से काफ़ी इंक्रीज हुए हैं। जब मैंने इस पे फर्स्ट, अ, टाइम कॉल दिया था तब ये मेरे ख्याल से शेयर सैंतालीस रुपए के करीब चल रहा था। अभी देखिए इसके number of share holder increase हुए हैं, पहले से तीन लाख तिहत्तर हजार के करीब आ चुके हैं। एवरेज वॉल्यूम जो है इसका वो बहुत शानदार है। टेन डेज का देखिए forty four point eight six six million है। बहुत अच्छी बात निकल के आ जाती है क्योंकि इन्वेस्टर अगर इस शेयर में काफ़ी इच्छुक हैं तो इसमें बहुत, अ, शानदार आपको अपकमिंग, अ, रैली दिखती हुई दिखाई देगी अपवर्ड साइड। 52 वीक हाई जो है छियानवे रुपीस प-, अ, पंचानवे पैसे है। 52 वीक लो जो है पैंतीस रुपये सत्तर पैसे है। अ, बैलेंस शीट में देखिए टोटल डेप्ट जो है इसका एक सौ चौंतीस बिलियन के करीब है। नेट डेप्ट जो है वो माइनस में sixty two point eight three seven billion के करीब है। तो टोटल जो एम आर क्यू है उन्नीस, अ, nineteen hundred eighteen point three one seven billion के करीब है। आइए इसके बारे में थोड़ा अच्छे से जान लेते हैं कि बैंक क्या-क्या फैसिलिटीज प्रोवाइड करता है। तो आइए इसकी प्रोफाइल देखिए। सेक्टर जो है फाइनेंस का है, इंडस्ट्री रीजनल बैंक में आती है। तो Federal Bank Ltd इंडिया जो है एक होल्डिंग टाइप की कंपनी है जो इसके प्रोविजंस ऑफ बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइड करता है, जो इस तरीके के सेगमेंट है जैसे corporate, wholesale banking, retail banking और अदर बैंकिंग ऑपरेशंस भी संभालता है। तो फॉरेन एक्सचेंज ऑपरेशन भी है इसके पास। और देखिए रिटेल बैंकिंग सेगमेंट में जो आ गया उसमें, अ, इंडिविजुअल और स्मॉल, अ, बिजनेस कस्टमर्स जो होते हैं उनको भी सर्विसेज, अ, प्रोवाइड करता है। फाइनेंशियली की फाइनेंस की जो हेल्प होती है वो भी देता है। तो जो बैंक फाउंड किया गया था देखिए अप्रैल twenty eight nineteen eighty, अ, थर्टी वन में फाउंड किया गया था। हेडक्वार्टर Aluva इंडिया में है। आ, मैंने पता नहीं प्रोनाउंसिएशन सही किया है कि चेक कर लीजिएगा आप, Aluva इंडिया में है। Federal Bank का देखिए नेट प्रॉफिट में जो डिक्लाइनिंग आई है सितंबर जुलाई से सितंबर क्वार्टर में, तो देखिए कितनी आई है। नेट डिक्लाइन जो हुआ है वो 3.1 बिलियन रुपीस का हुआ है इस बार का प्रॉफिट, और लास्ट ईयर जो था वो 4.25 का, तो लगभग 1 बिलियन के करीब प्रॉफिट जो है वो कम आया है पिछली बार से। और देखिए जो हर शेयर पे प्राइस था वो वो भी अर्निंग जो हर शेयर पे थी वो भी स्लिप हुई है, तो 1.58 रुपीस अब आया है, लास्ट टाइम 2.13 रुपीस आया था। तो अब देखिए जो ऑपरेटिंग इनकम जो है बट वो इंक्रीज हुई है, वो 3 बिलियन के करीब इंक्रीज हुई है। तो देखिए thirty six point two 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 billion rupees जो था इस बार का था, और पिछले सितंबर में जो लास्ट ईयर था वो 33.37 बिलियन रुपीस था। तो इसमें देखिए इंक्रीज हुआ है, तो ये अच्छी बात है, ऑपरेटिंग इनकम इनकी इंक्रीज हुई है, जबकि लॉकडाउन भी था। आइए इसकी जो हम एनालिसिस करते हैं उसके ऊपर जान लेते हैं। तो देखिए जो most popular indicator moving average, उसकी पिविटॉल, उससे रिजल्ट डिसाइड होता है कि आपको बाई करना चाहिए, सेल करना चाहिए या होल्ड करके चलना चाहिए। आइए उससे पहले चार्ट चेक ले लेते हैं। तो देखिए चार्ट में जो दिखा रहा है 28 अगस्त को, ये उस टाइम का है, उस टाइम की अगर हाई के करीब एकदम क्लोज चल रहा है, अगर उसको ब्रेक कर चुका है तो इसीलिए इस पे इस पे परफेक्ट बाइंग की कॉल बनती है। देखिए आप स्टॉप लॉस इसका 55 का रखिए, क्योंकि ये है जो सबसे लोएस्ट पॉइंट इसका गया है क्लोज डेज में, तो 55 पे स्टॉप लॉस कर लीजिए। और जो बाइंग की वैल्यू हो जाएगी 59 से 62 के बीच में, टारगेट 68 और आगे जो आएगा 74 तक का आपको दिखाई देगा, क्योंकि इसने देखिए 28 को ब्रेक किया है। अगर इस पे अब स्टेबल रहता है तब तो आपको बहुत जल्दी ही 68 मिलता हुआ दिखाई देगा और 64, 74 के लिए ये काफ़ी क्लोजिंग करेगा। अगर यहाँ पे सस्टेन नहीं होता है तब थोड़ी सी गिरावट आ सकती है, फिर भी आपको बाइंग की वैल्यू बनती हुई दिखाई दे रही है। Thanks guys for watching this video. अगर आपका कोई भी सुझाव हो तो कमेंट में जरूर मेंशन करिएगा।